Hello guys, welcome back to our YouTube channel info katta. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कल के लिए कौन से ऐसे तीन स्टॉक्स हैं जिसमें हम इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और गाइज मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज आप लोगों ने बहुत खतरनाक प्रॉफिट किया है। हमारा टेलीग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, जो न्यू मेंबर्स है, प्लीज़ टेलीग्राम चैनल में जाके देख लीजिए। जो हमारे सब्सक्राइबर है उन्होंने जो प्रॉफिट किया है ना आज, बहुत कमाल, मतलब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हम यहाँ पे लाइव मार्केट में ट्रेड देते रहते हैं। हमने आज Banknifty के तीन कॉल यहाँ पे दिए थे और लोगों ने बहुत ही अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो किया है। आप जाके यहाँ पे मीडिया में जाके चेक कर सकते हैं, हमारे कॉल्स भी आप हिस्ट्री में चेक कर सकते हैं। यहाँ पे प्रीमियम सर्विस का मैंने 50 सीट्स जो है वो फिर से इंक्रीज़ किया है। तो हमारा जो ऑफर था ट्रिपल नाइन में टू मंथ्स आपको ये प्रीमियम सर्विस मिलेगा, जो कि फर्स्ट ऑफ अगस्त से चालू होने वाला है, ठीक है। तो इसमें आप ज्वाइन हो सकते हो। व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करो, आपको जारी जानकारी जो है बाकी डिटेल्स जो है वो मिल जाएंगी। ये हमारे पेमेंट डिटेल्स है, यहाँ पे पेमेंट करके आप स्क्रीनशॉट वहाँ पे शेयर कर सकते हो, ठीक है। और गाइज मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन किया नहीं है या फिर आपने ओपन किया है बट वहाँ पे आपको ब्रोकरेज चार्जेस ज़्यादा लग रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने लिंक शेयर किया है हमारे ग्रुप में, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मैं डाल दूंगा। ALICEBLUE का अकाउंट आप ओपन कर सकते हो। यहाँ पे ब्रोकरेज चार्जेस जो है वो बहुत ही जीरो है, ऑलमोस्ट जीरो के बराबर ही है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फ्री में अकाउंट ओपनिंग है, बस ओपन करने के बाद आपको ईमेल आईडी, आपका नाम और आपका मोबाइल नंबर ये आपको एंटर करना है और सबमिट करना है। बाकी आपको कस्टमर केयर से फ़ोन आएगा और बाकी पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया जाएगा। यहाँ पे आपको ब्रोकरेज चार्जेस जो है वो खाली फिफ्टीन रुपीज़ है पर ऑर्डर। और यहाँ पे एपीआई अल्गो का भी यूज़ आप कर सकते हो, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। जो अकाउंट ओपनिंग करेंगे उनका फ्री ट्रेनिंग मैं लेने वाला हूँ जूम कॉल के ऊपर, ठीक है। उसमें सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूँगा, एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करते हैं, stop loss, target, bracket order, plus question answers भी रहेंगे ट्रेडिंग के रिलेटेड। ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे शेयर की है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है गाइस, जाइए और अकाउंट ओपन कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कौन से तीन स्टॉक्स है कल के लिए। फर्स्ट जो निकाला है मैंने कैडिला। कैडिला में गाइस आप देख सकते हो बहुत ज़बरदस्त सेलिंग यहाँ पे हमें देखने को मिली है लास्ट तीन चार दिन से, ठीक है। तो यहाँ पे कल दोनों अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकती है। अगर बाइंग का ऑप्शन हमें मिलता है यहाँ पे तो 585 के ऊपर हमें बाइंग कर सकते हैं। टारगेट रहेगा 589, 592 और 595 का। स्टॉप लॉस रहेगा आपका यहाँ पे 575 का। और डाउन साइड में अगर आज का जो लो है वो अगर ब्रेक होता है तो यहाँ पे आप सेल कर सकते हो। 573 के नीचे आपको यहाँ पे सेल करना है। टारगेट रहेगा 570, 566 और 563 का। टेन रुपीज़ का टारगेट रहेगा डाउन साइड में। स्टॉप लॉस रहेगा 583 का, ठीक है। दूसरा जो है इन्फोसिस। इन्फोसिस में गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे इन्फोसिस में मैंने जो लेवल यहाँ पे ड्रॉ की है, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे बार बार रेसिस्टेंस फेस कर रहा है, फिर से नीचे आया, फिर से यहीं पे रेसिस्टेंस अभी फेस कर रहा है। अगर ये रेसिस्टेंस कल ब्रेक होता है तो कल 1068 के ऊपर हमें बाय करके चलना है। टारगेट रहेगा 1612, 1615 और 1620। स्टॉप लॉस रहेगा 1600 का डाउन साइड में। सेल आपको करके चलना है। अगर नीचे आता है, मतलब अभी जो है क्लोज हुआ है 1606 के आसपास, ठीक है, और ओपन होता है 1603 के आसपास अगर ओपन होता है और डाउन साइड में अगर 1600 के जो लेवल है वो अगर ब्रेक करता है नीचे तो आपको यहाँ पे सेल करना है। कैंडल क्लोज होने के बाद आपको एंट्री लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टारगेट रहेगा 1596, 1592 और 1588 का। स्टॉप लॉस रहेगा 1608 का। थर्ड जो स्टॉक है गाइज वो है टाटा मोटर्स का। टाटा मोटर्स आपको सबको पता ही है, यहाँ पे जो है सेलिंग बहुत ज़्यादा हुई है टाटा मोटर्स में। तो मैं आपको वन डे के चार्ट फ्रेम में लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो वन डे में, एक दो मिनट, ये देखो वन डे में क्या हुआ है। यहाँ पे जो है एक, एक दिन बड़ा फॉल हुआ, ऑलमोस्ट एट एट टू टेन परसेंट जो है टाटा मोटर्स नीचे आया। उसके बाद लगातार वहाँ पे सेलिंग हमें देखने को मिली है, ठीक है। अभी ये जो है ना, ये बहुत क्रिटिकल सपोर्ट है, ये मुझे नहीं लग रहा है कि ब्रेक होगा, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल टाइम यहाँ पे सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है, टाटा मोटर्स ने, और ऊपर गया है, फिर सपोर्ट लिया है, फिर ऊपर गया है, फिर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर से भी नीचे उसी सपोर्ट पे अभी ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अभी कल आपको यहाँ पे ये देखो मैंने पहले दिया था सेल करने के लिए 305 के नीचे सेल करना था, और यहाँ पे जो है बड़ा लेवल था ये, अभी क्रिटिकल सपोर्ट था ये, तो अभी ये रेसिस्टेंस बन गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी क्या करना है हमको, 15 मिनट में फिर से लेके चलता हूँ आपको। ये देखो यहाँ पे आपको बाय करके चलना है 286.50 के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे जो ये हमने 15 मिनट का कैंडल लगाया है ना, इसमें 286 के ऊपर आपको 0.50 के ऊपर आपको बाय करना है। टारगेट रहेगा 288, 290 और 292। बाय सेल में साइड में मैंने टारगेट उतना दिया नहीं है बिकॉज मुझे चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं, बिकॉज ओवरऑल मार्केट निगेटिव है, तो जो सपोर्ट है वो ब्रेक होने के भी चांसेस है। अगर सपोर्ट ब्रेक हुआ ही है तो ये मेजर सपोर्ट है, बहुत बड़ा फॉल टाटा मोटर्स में और हमें देखने को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। सेल आपको करके चलना है नीचे 283 के नीचे, टारगेट रहेगा 280, 278 और 275 का, स्टॉप लॉस रहेगा 287 का। यहाँ पे आप थोड़ा सेल साइड में ज़्यादा क्वांटिटी लेके ट्रेड कर सकते हो, बट बाय साइड रहेगा तो थोड़ा कम क्वांटिटी में ही आप ट्रेड यहाँ पे करो, ठीक है। तो गाइज ये थे हमारे आज के तीन जो है Intraday stocks. अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि ऐसी वीडियो जब मैं आपके लिए लेके आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और यहाँ पे ये हमारा टेलीग्राम चैनल जो मैंने आपको बताया, तो चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है मैंने, जाके आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। और ये जो फ्री सर्विस हम प्रोवाइड कर रहे हैं अभी फ़िलहाल, जो स्टॉक्स हम दे रहे हैं या फिर Banknifty Nifty के जो कॉस्ट दे रहे हैं उसका आप लाभ ले सकते हो। अगर आपको प्रीमियम सर्विस भी ज्वाइन करना है तो उसके लिए आप मैसेज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने आपके कट्टे पे, तब तक जय हिंद।